नमस्कार, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। तो आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है और आज का वीडियो खासकर उन स्टूडेंट्स के लिए है जो ऑर्गेनिक रिएक्शन नहीं कर पाते हैं या जिनको ऑर्गेनिक रिएक्शन करने में दिक्कत होती है, रिएजेंट याद नहीं होते हैं, ऑर्गेनिक रिएक्शन काफी कंफ्यूज लगती है, या वो उन बच्चों के लिए भी ये वीडियो काफी हेल्पफुल होने वाला है जो अभी बोर्ड के बाद जेईई और नीट की तैयारी करने वाले हैं, क्योंकि जेईई और नीट में इस तरह के काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो मैं आज वीडियो में बताने वाला हूं। ठीक है, तो वीडियो क्या होने वाला देखिए। तो बच्चों वीडियो होने वाला है organic reagent and their function. इस पे मैं कई सारे वीडियो बना चुका हूं कि रिएजेंट का क्या फंक्शन होता है, लेकिन वो सारे के सारे वीडियो क्या है, कंबाइंड है, यानी बहुत सारे रिएजेंट एक साथ मैंने बता दिए। अब मैं क्या करूंगा कि chapter wise सारे रिएजेंट के फंक्शन मैं आपको बताऊंगा कि किस रिएजेंट का क्या फंक्शन होता है। समझ गए मेरी बात? तो आज का वीडियो होने वाला है organic reagent and their function. सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये होता है कि अगर हमने ऑर्गेनिक रिएजेंट याद कर लिए तो हमें कहां फायदा होगा, और अगर मुझे रिएजेंट याद नहीं होते हैं तो मैं कहां फंसने वाला हूं। ये दो पॉइंट याद रखना है ना, क्या फायदा होने वाला है। देखिए बच्चों, जब भी हम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करते हैं, तीन तरह की रिएक्शन हमारे सामने आती है। देखो, एक तो रिएक्शन आती है कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन, यानी दो रिएजेंट आपको दे रखे होते हैं, दो रिएक्टेंट आपको दे रखे होते हैं और साथ में एक रिएजेंट दे रखा होता है। क्या इस तरह होता है, दो रिएक्टेंट। अब आपको पूछा जाता है कि यहां पर आप प्रोडक्ट बनाइए, लेकिन अगर बच्चों आपको इस रिएजेंट का फंक्शन ही मालूम नहीं होगा तो आप इस रिएक्टेंट को प्रोडक्ट में कन्वर्ट नहीं कर पाओगे कि होती कैसे है। कई बच्चों की प्रॉब्लम यही है कि अब रिएक्शन करनी आती नहीं है, क्योंकि आपको इस रिएजेंट का फंक्शन मालूम नहीं है। <clears throat> समझ गए मेरी बात? तो मेन क्या है कि ये केवच क्या करेगा कि ये प्रोडक्ट बना देती, ये आपको ध्यान में रखना है, तो इससे आपको मदद मिलेगी। तो एक ये हो गया, इसी तरह की दूसरी रिएक्शन भी हो गई कि what is the role of KCN, अगर उसके सामने ये एल्किल हैलाइड हो तो क्या होगा। तो अगर आपको मालूम चल गया कि केसीएन का काम क्या है तो आराम से आप प्रोडक्ट, प्रोडक्ट बना सकते हैं, कंप्लीट द फॉलोइंग रिएक्शन वाले क्वेश्चन इजीली लगा सकते हैं। ठीक है, <clears throat> दूसरा क्या फायदा होने वाला, देखिए conversion.
मोस्टली बच्चे conversion में गच्चा खा जाते हैं कि भाई मान लीजिए हमारे पास प्रोपीन को प्रोपाइन में कन्वर्ट करना है, तो कुछ ऐसे रिएजेंट होंगे आपके पास जो कि इस कंपाउंड को इस कंपाउंड को बदलने में हेल्प करेंगे, इस कंपाउंड से इस कंपाउंड बनाने में हेल्प करेंगे। तो अल्टीमेटली हमारी सुई कहां अटकेगी? रिएजेंट पर, कि मैं ऐसे रिएजेंट का यूज करूं जो इससे मुझे इसको बनाने में हेल्प करेंगे। क्लियर हो गया? ठीक है। और तीसरा कहां अटकेंगे बच्चों? इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन जे डबल ई और नीट में, इवन बोर्ड में भी इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि एक कंपाउंड दिया होता है और यहां पर रिएजेंट दिया होता है, फिर पूछा जाता है ए, फिर ए की रिएक्शन इसके साथ होती है, तब पूछा जाता है बी बताओ, then B की रिएक्शन इसके साथ होगी, then पूछा जाता है सी। तो सी, ए और बी का आप पता लगाओ कि क्या होंगे। तो अगर बच्चों आपको इस रिएजेंट का फंक्शन ही नहीं मालूम तो आप इसको इसमें कन्वर्ट नहीं कर सकते। तो ए तभी पता चलेगा जब आपको यह मालूम होगा कि Cl2 और FeCl3 benzene के साथ क्या करते हैं। Then ए बना दिया आपने। अब ए की रिएक्शन NaOH के साथ हो रही है, तो ए जब बनेगा तो NaOH उसके साथ क्या काम करेगा, उसी तरह बी के साथ जिंक। तो इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको जरूरत पड़ेगी रिएजेंट और उनके फंक्शन। और जैसे मैंने बताया कि मैं chapter wise बताऊंगा, ठीक है, कि कहां कहां कौन से कौन से रिएजेंट यूज होते हैं। तो शुरू करें भाई, ठीक है। तो ये देख लीजिए कि किस तरह की प्रॉब्लम हमें सॉल्व करनी है और उनके की पॉइंट क्या होने वाले हैं। ठीक है भाई, तो मिटा दूं इसे, <clears throat> ठीक है, चलो, है ना। तो बात करते हैं कि organic reagent और उनके फंक्शन chapter wise. और बच्चों जो आज का चैप्टर मैं लेने वाला हूं वो है haloalkane and haloarene. ठीक है, तो नोट कर दीजिए, यहां पे लिख देता हूं मैं। जो हमारे पास पहला चैप्टर है वो है haloalkanes and haloarenes. Clear हो गया? एल्काइल हैलाइड organic chemistry में सेकंड बुक का पहला चैप्टर है। ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन-कौन से रिएजेंट यूज होते हैं और उनका क्या फंक्शन है। क्लियर हो गया? ठीक है, तो मेरे पास एक डॉक्यूमेंट है, मैं तो वन बाय वन आपको रिएजेंट लिखाता जाऊंगा और उनके फंक्शन बताता जाऊंगा। क्लियर हो गया? तो साइड बाय साइड हम रिएजेंट लिख लेंगे, आप भी साथ में नोट करते जाइए। ठीक है भाई, तो देखो पहला रिएजेंट हमारे पास है, देखिए है ना, HCl, HCl plus ZnCl2, और कई बार इसको concentrated HCl plus एनहाइड्रस ZnCl2 भी लिखते हैं। तो बच्चों इसका काम क्या होता है, देखिए इन दोनों के मिक्सचर को हम बोलते हैं ल्यूकास रिएजेंट। याद होगा आपको अगर आपने पढ़ा होगा, this is called Lucas reagent, ठीक है। तो बच्चों जहां आपको ल्यूकास रिएजेंट दिखे, इसका मतलब जो ल्यूकास रिएजेंट है वो किसी अल्कोहल को एल्किल हैलाइड में कन्वर्ट करता है। तो देखिए HCl and ZnCl2, clear हो गया। तो यानी OH को ह-, हटा के किसमें कन्वर्ट करना होता है, HCl में कन्वर्ट, हेलो, हेलो, हेलोजन में कन्वर्ट करना, यानी Haloalkane में। और Haloalkane में Cl है तो क्या होगा, Cl as a part of halogen काम होगा, ठीक है। और जो हमारा बाय प्रोडक्ट होगा वो होगा H2O। Clear हो गया। तो इस तरह से ये दोनों काम करते हैं। क्लियर हो गया। तो एनहाइड्रस ZnCl2 और HCl दोनों मिलके क्या करते हैं, अल्कोहल को एल्किल हैलाइड में कन्वर्ट करते हैं। क्लियर हो गया, ठीक है। इन केस अगर केवल HCl हो तो ठीक है, तब भी सेम रिएक्शन होगी। ZnCl2 जो है केवल तभी काम करेगा जब प्राइमरी और सेकेंडरी हो, लेकिन अगर यहां पे अल्कोहल टर्सरी हुआ तो HCl से ही काम चले जाएगा। अगेन हमें क्या मिल जाएगा, एल्काइल हैलाइड। तो चाहे बच्चों HCl दे रखा हो या HCl के साथ ZnCl2 दे रखा हो, दोनों ही क्या करते हैं, अल्कोहल को एल्किल हैलाइड में कन्वर्ट करने का काम करते हैं। तो नोट करो फटाफट। तो इसका काम है अल्कोहल को एल्काइल हैलाइड्स में कन्वर्ट करना। क्लियर हो गया। तो सीधी सी बात है, अगर ये आपको दिखे तो लेफ्ट हैंड साइड अल्कोहल होगा, right hand side alkyl halide होगा। क्लियर हो गया, ठीक है, मिटा दूं। चलो नोट करते जाओ, है ना। तो बार बार ये प्रैक्टिस करना है तो बस आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे तो बहुत काम बन जाएगा, ठीक है। चलो भाई दूसरा रिएजेंट, दूसरा क्या बोलता है, देखो PCl5, बहुत सारे हैं, PCl5, PCl3, SOCl2, है ना, और इवन HCl भी ले रहा हूं मैं बगल में, है ना, HCl एक ही बात है, ठीक है। तो अब देखो बच्चों एक और रिएजेंट इसके साथ है, चलो पहले इनको देख लेते हैं ना। PCl5, PCl3, SOCl2 and HCl, इन सबका भी काम सेम ल्यूकास रिएजेंट के जैसे होता है। They convert alcohol into alkyl halide, क्योंकि इनके पास Cl है तो एल्काइल हैलाइड हमेशा क्या होगा, क्लोरो टाइप का होगा, ठीक है। तो चाहे इनमें से आप कोई भी यूज करो, चाहे आप PCl5 use करो, चाहे आप PCl3 use करो, चाहे आप SOCl2 use करो, चाहे आप क्या करो HCl use करो। तो ये क्या करते हैं, OH ग्रुप को हटा के, OH ग्रुप को हटा के उसकी जगह में Cl group को लगा देंगे इस तरह से, ठीक है, समझ में बात आ गई। अच्छा, अब ये जो रिएजेंट है ना, ये वाले, हम HCl की बात नहीं करते, ये जो रिएजेंट है, इन रिएजेंट का काम ही यही होता है कि OH को हटाना, यानी OH के बदले क्या लगाते हैं, Cl लगाते हैं। अब बच्चों OH तो कहां कहां होता है, एक अल्कोहल में होता है और एक OH आपको कहां मिलेगा, कार्बोक्सिलिक एसिड में। तो ये सारे रिएजेंट जो है, अगर कार्बोक्सिलिक HCl छोड़ दिया जाए तो ये सारे के सारे रिएजेंट कार्बोक्सिलिक एसिड में OH को रिमूव करके क्या बना देंगे, RCOCl। तो ये मैं कार्बोक्सिलिक एसिड में बताऊंगा आपको, क्योंकि कार्बोक्सिलिक एसिड जनरली Haloalkane में यूज नहीं होता है। लेकिन फिर भी आपको याद रखना है कि PCl5, PCl3 and SOCl2 क्या काम होता है, OH को हटा के Cl लगा देना। अब OH जो है अल्कोहल के पास है तो एल्किल हैलाइड बनेगा, अगर कार्बोक्सिलिक एसिड के पास होगा तो कार्बोनिल क्लोराइड बनेगा। क्लियर हो गया। तो ये तो हमारे पास जनरली इस चैप्टर में नहीं आता है, तो इसको याद करने की भी जरूरत नहीं। जब मैं, अ, कार्बोक्सिलिक एसिड पढ़ाऊंगा तो आपको याद रहेगा। तो इस, इन सब रिएजेंट का क्या काम होता है, OH को Cl में कन्वर्ट करना। क्लियर हो गया, ठीक है, नोट कर रहे हो। हम्म। अब तीसरी टाइप का रिएजेंट हमारे पास, तीसरा जो है, तीसरा है बच्चों NaI plus acetone, NaI plus acetone, ठीक है। अच्छा, एक चीज देख के बच्चे घबरा जाते हैं कि ये एसीटोन हमने क्यों लिखा। तो बच्चों कई बार रिएजेंट तो ये होता है, ये मेन रिएजेंट होता है, लेकिन इसके साथ बहुत सारे सॉल्वेंट यूज होते हैं। कई बार अल्कोहल, कई बार वाटर, कई बार एसीटोन, कई बार क्लोरोफॉर्म, कई बार ईथर। अभी आएगा कौन कौन से सॉल्वेंट यूज होते हैं, देखो कई बार कार्बन टेट्राक्लोराइड यूज होता है, कई बार ईथर यूज होता है, कई बार अल्कोहल यूज होता है, कई बार एसीटोन यूज होता है, कई बार क्लोरोफॉर्म यूज होता है, है ना। तो इनको देख के आपनो, आ, इनको देख के आपको जो है कंफ्यूज नहीं होना है, है ना। ये सारे के सारे एज ए सॉल्वेंट काम करते हैं, इनका एज सच वैसे कोई रोल नहीं है। वैसे अगर मैकेनिज्म देखें तो काफी इंपॉर्टेंट रोल होगा, लेकिन मेन रोल किसका रहेगा, जो यहां पर रहेगा, है ना, इसका मेन इंपॉर्टेंट रोल रहेगा, they act as a solvent. ठीक है, क्लियर हो गया। तो अब बात करते हैं कि Na और I का क्या रोल है। तो बच्चों <clears throat> NaI, जो NaI है एल्काइल हैलाइड में, देखो अगर मैं यहां पे लिखूं एल्काइल हैलाइड X और प्लस NaI और ऊपर लिखता हूं मैं एसीटोन, तो बच्चों क्या होगा, यहां पर X और I एक दूसरे को रिप्लेस कर देंगे, यानी I जो है X को रिप्लेस कर देगा, और इस X का मतलब Cl भी हो सकता है और Br भी हो सकता है। ठीक है, तो यहां पे लग जाएगा RI, simple I लगेगा और X क्या हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा NaX के फॉर्म में। क्लियर हो गया। ये रिएक्शन अगर आपने पढ़ी होगी तो इसका नाम है बच्चों फिंकस्टीन रिएक्शन, फिंकस्टीन रिएक्शन। और फिंकस्टीन रिएक्शन में क्या होता है, हेलोजन एक्सचेंज होता है, यानी एक हेलोजन दूसरे हेलोजन को रिप्लेस कर देता है। तो ये हमेशा बच्चों आयोडीन ही रिप्लेस करेगा क्लोरीन और ब्रोमीन को, उल्टा नहीं होगा। ठीक है, तो NaI अगर जहां पे आपको दिख जाए तो इसका मतलब क्या होने वाला है कि ये रिप्लेसमेंट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह काम करता है। ठीक, तो चाहे यहां पर आप क्लोरोन, क्लोरीन हो या ब्रोमीन हो, क्या बनने वाला है, एल्काइल आयोडाइड ही बनने वाला है। तो इसका काम होता है हेलोजन एक्सचेंज। क्या लिखोगे, हेलोजन एक्सचेंज। क्लियर, ठीक है, समझ में बात आ रही है। ठीक है, चलो इसी तरह से हम और भी रिएजेंट हमारे पास है, अब देखते हैं कौन कौन से हैं। तो तीन तो हो गए, अब मैं इनको मिटा देता हूं, है ना, तो याद रहेगा आप धीरे धीरे। हम्म, तो बहुत सारे हमारे पास organic reagent है, तो उनका एक स्पेसिफिक फंक्शन होता है, तो उस फंक्शन को आपको याद रखना है। और कई बार तो नेम रिएक्शन भी आ जाती है उसके साथ, तो बहुत अच्छी बात हो गई, है ना। <clears throat> चलो नेक्स्ट हमारे पास है, देख लेते हैं क्या क्या है। AgCN चौथा होगा, है ना, AgCN and KCN। ठीक है बच्चों, अब देखो AgCN और KCN का रोल क्या है। अगेन यहां पर जो है AgCN और KCN का रोल है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो सब्स्टिट्यूशन किसका होगा बच्चों, न्यूक्लियोफाइल का सब्स्टिट्यूशन होगा, है ना, कि ये न्यूक्लियोफाइल जो है एल्किल हैलाइड से एक हेलोजन को निकाल देगा। ठीक है, अब देखो मान लीजिए हमारे पास है आर एक्स प्लस हम यहां पर कर रहे हैं KCN, तो ये जो सी एन है ना, ये माइनस चार्ज है और के है प्लस है, तो सी एन क्या करेगा, इस एक्स को रिमूव कर देगा और उसकी जगह में खुद आ जाएगा। तो हमारे पास यहां पर हो जाएगा R C N plus K N X, हो गया ना सब्स्टिट्यूशन। तो जितने भी एल्किल हैलाइड की रिएक्शन होती है वो मोस्ट ऑफ क्या होती है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है, है ना। यानी कोई न्यूक्लियोफाइल जो है हेलोजन को रिप्लेस कर देगा और उसकी जगह में खुद आ जाएगा आर सी एन। लेकिन बच्चों ए जी सी एन के साथ थोड़ा सा रोल अलग है। अगर हम ए जी सी एन की बात करते हैं तो यहां पर आर सी एन की जगह क्या हो जाएगा, आर एन सी। यही आपको ध्यान रखना है, कई बार पूछा भी जाता है, ठीक है। और प्लस ए जी एन एक्स। <clears throat> तो सी एन लगाना हो तो के सी एन से रिएक्शन कर दो और एन सी लगाना हो तो ए जी सी एन से रिएक्शन कर दो, है ना। इसका कंसेप्ट अलग है, वो मैं चैप्टर में बताऊंगा, कभी चैप्टर पढ़ाऊंगा तो वैसे मैंने पढ़ा रखा है। तो रिप्लेसमेंट हो रहा है, लेकिन इस समय एक्स रिप्लेस हो रहा है सी एन के थ्रू और एन सी के थ्रू, ठीक है, क्लियर हो गया। तो याद रखना है के सी एन और ए जी सी एन, जानबूझ के कई बार ए जी सी एन दे देते तो लोग बच्चे क्या करते हैं, सी एन लगा देते हैं, लेकिन बच्चों वहां पर लगेगा एन सी आइसोसाइनाइड और यहां पर बनेगा एल्काइल साइनाइड। तो ये काम होता है दोनों का, क्लियर। ऐसा ही, ऐसा ही एक इंपॉर्टेंट रोल होता है A G N O two and K N O two. ये भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग रिएक्शन है, है ना, ए जी एन ओ टू और के एन ओ टू। तो बिल्कुल इसी के जैसे ये भी सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, यानी जो एन ओ टू है वो एज ए न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर रहा है एन ओ टू। तो एन ओ टू क्या करेगा, हेलोजन को एक्सचेंज कर देगा। तो देखिए R X plus A G N O two, तो बच्चों ये एन ओ टू है, ये एक्स को रिप्लेस कर देगा, तो यहां पर आएगा आर एन ओ टू। लेकिन अगर हम बात करें के एन ओ टू की, तो यहां पर आएगा आर ओ एन ओ इस तरह से। ये भी एन ओ टू है, ये भी एन ओ टू है, लेकिन बच्चों ये नाइट्रो एल्केन है, ये एल्काइल नाइट्राइट है। बस इतना आपको ध्यान रखना है, एल्काइल नाइट्राइट और ये नाइट्रो एल्केन, है ना। कुछ रिएजेंट ऐसे होते हैं जहां पर डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट बन जाते हैं, वहीं से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो के एन ओ टू के साथ आर ओ एन ओ और ए जी एन ओ टू के साथ R N O two, nitro alkane and alkyl nitrite, ठीक है। तो ये कई बार नीट में कई बार पूछा जाता है कि इन रिएजेंट का फंक्शन क्या होता है, ठीक है। तो मोस्टली जितने भी रिएक्शन आप एल्किल हैलाइड में देखोगे, मोस्ट ऑफ कौन सी रिएक्शन होती है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, यानी कोई न्यूक्लियोफाइल जो है एल्किल हैलाइड के हेलोजन को रिप्लेस कर देता है और उसकी जगह में खुद लग जाता है। तो याद रखना है ना।
चलो समझ में आई बात, मिटा दो इसे। अब देखते हैं आगे दूसरा रिएजेंट हमारे पास कौन सा है, ठीक है, सिक्स नंबर का। अब हमारे पास बच्चों रिएजेंट है B R two plus H nu या C L two plus H nu, ठीक है। अब देखो B R two plus H nu यानी light, C L two plus H nu यानी लाइट। तो जहां जहां आपको B R two and C L two दिखे, इसका मतलब दो टाइप की रिएक्शन पॉसिबल है। अगर एल्किल हैलाइड के केस में मैं देखूं, जैसे मान लीजिए हमारे पास है C H two double bond C H two, ठीक है बच्चों, और यहां पर अगर हम करवा रहे हैं बी आर टू, ठीक है, प्लस एच न्यू, तो हमेशा क्या होगा बच्चों, एडिशन रिएक्शन होगी। डबल बॉन्ड के साथ अगर बी आर टू जुड़ा है तो हमेशा क्या होगा, C H two N C H two N B R N B R, clear, इस तरह से, ठीक है। कई बार एच न्यू की जगह यहां पर बी आर टू प्लस एक सॉल्वेंट एज कर देते हैं सी सी एल फोर, ठीक है। अब इन केस अगर मान लिया जाए C S two double bond C H two N C L two हुआ, बी आर टू जगह सी एल टू हुआ, तो यहां भी क्या होगा, एडिशन हो जाएगी, है ना। तो बी आर टू के साथ अगर कोई सॉल्वेंट हो तो एडिशन रिएक्शन होगी, एक चीज आपको ध्यान रखना है। और बच्चों अगर बी आर टू के साथ एच न्यू हुआ, हाँ, थोड़ा सा ध्यान दीजिए ना, सॉल्वेंट के साथ एडिशन रिएक्शन, और अगर केवल बी आर टू दे रखा हो तो, तो भी एडिशन रिएक्शन, लेकिन यहां पर भी एडिशन ही होने वाली है, C H two N C H two N C L N C L, ये रिएक्शन। लेकिन ध्यान दीजिए अगर बी आर टू और एच न्यू दे रखा हो तो इसका मतलब जो है अब रिएक्शन क्या होगी, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी। आपने हेलोजिनेशन ऑफ एल्कीन पढ़ा होगा, तो इसका मतलब इसका एक हाइड्रोजन निकल के और क्या लग जाएगा, एक ब्रोमीन लग जाएगा। देखिए हाइड्रोजन निकल गया और ब्रोमीन आ गया, तो इथाइल ब्रोमाइड बन गया, एल्किल हैलाइड बन गया। तो एच न्यू क्या करेगा, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कराएगा। लेकिन एच न्यू ना हो तो क्या रिएक्शन होगी, एडिशन रिएक्शन होगी। क्लियर, जबकि देखो दोनों सेम है, लेकिन एच न्यू हमेशा सब्स्टिट्यूशन करवाता है। हाँ ये ध्यान रखना है ना, एच न्यू जहां हो इसका मतलब सब्स्टिट्यूशन, और एच न्यू के बिना अगर सॉल्वेंट हो तो एडिशन। तो इसका मतलब हंड्रेड परसेंट यहां कोई डबल बॉन्ड होने वाला है, ठीक है। और अगर एच न्यू दे रखा हो तो hundred percent left hand side क्या होगा, सिंगल बॉन्ड होगा। क्लियर हो गया, ठीक है। तो अब सी एल टू हो तो सी एल टू लग जाएगा, बी आर टू हो तो बी आर टू लग जाएगा, ठीक है भाई। चलो अब एक और चीज, देखो नेक्स्ट हमारे पास क्या है, हम्म, देखो Na प्लस ईथर है ना, Na प्लस ईथर। आप देखो ईथर एज ए सॉल्वेंट काम कर रहा है, तो चिंता नहीं करने की ईथर का क्या रोल होगा, मोस्टली Na का रोल। तो बच्चों जहां जहां आपको Na और ईथर दिखे, इसका मतलब वहां किस टाइप की रिएक्शन हो रही है, Wurtz reaction. Wurtz reaction is the key, sorry, Na and ether is the key point of Wurtz reaction और रिएजेंट ऑफ वुर्ट्ज रिएक्शन। ऐसे तो वुर्ट्ज टाइप की रिएक्शन होगी। अब वुर्ट्ज रिएक्शन तीन टाइप की होती है, ठीक है। एक तो खुद वुर्ट्ज होती है, दूसरी क्या होती है वर्ड वुर्ट्ज फिटिग, और तीसरी होती है बच्चों, क्या लिख रहा हूं मैं, फिटिग। तीन, वुर्ट्ज, वुर्ट्ज फिटिग और फिटिग, तीनों में कौन सा यूज होता है, Na प्लस ईथर। ऑलवेज ध्यान रखना ना, जहां जहां आपको Na और ईथर मिले इसका मतलब 100% वहां पे वुर्ट्ज टाइप की रिएक्शन हो रही हो। अब रिएक्शन कैसे होगी, तो बच्चों क्या होता है, हमारे पास एक, अ, एल्किल हैलाइड है और ऊपर लिखा है Na प्लस ईथर, इसका मतलब वुर्ट्ज टाइप की रिएक्शन होने वाली है, ठीक है। तो जो आर एक्स होगा उसके दो मॉलिक्यूल यूज होंगे और हमेशा क्या बनेगा, हाइड्रोकार्बन बनेगा ऑलवेज। यानी जो आपने यहां पर एल्काइल ग्रुप लिया है वो डबल हो जाएगा, अगर मिथाइल लिया तो इथाइल बन जाएगा, इथाइल लिया तो ब्यूटाइल बन जाएगा, इस तरह से वुर्ट्ज रिएक्शन में, ठीक है। अगर इन केस वुर्ट्ज फिटिग हो तो हमेशा एक एल्काइल हैलाइड और एक एराइल हैलाइड यूज होगा, तो भी क्या बनेगा, हाइड्रोकार्बन बनेगा। डो मतलब Na और ईथर, यहां भी लिख लेता हूं मैं, Na एन ईथर, ठीक है। तो इसका मतलब अभी भी क्या बनने वाला है, हाइड्रोकार्बन बनने वाला है। और अगर फिटिग रिएक्शन की बात करूं मैं, तो हमारे पास यहां पर दो मॉलिक्यूल एराइल हैलाइड होंगे और वही Na एन ईथर, तो यहां पर जो है दो बेंजीन रिंग आपस में जुड़ जाएंगी। यही डिफरेंस है वुर्ट्ज, वुर्ट्ज फिटिग और फिटिग का, है ना। लेकिन सॉल्वेंट क्या है, सॉरी रिएजेंट क्या है, सोडियम प्लस ईथर। क्लियर हो गया, समझ में बात आ गई। हमेशा हाइड्रोकार्बन बनेगा, लेकिन कौन सा हाइड्रोकार्बन बनेगा डिपेंड करता है कि यहां पर आपने रिएक्टेंट कौन से लिए हैं, है ना। अगर दोनों एल्किल हैलाइड है तो हमेशा आर और आर एल्केन बनेगी, ऑलवेज एल्केन बनेगी। लेकिन एक एल्किल हैलाइड है और एक एराइल हैलाइड है तो क्या बनेगा, टॉलविन टाइप का बनेगा, इथाइल बेंजीन बनेगा, नहीं एराइल बेंजीन बनेगा, एक एलिफेटिक एक एरोमेटिक। लेकिन अगर आपने दोनों एरोमेटिक लिए हैं, यानी पूरा मॉलिक्यूल आपने एरोमेटिक लिया है, तो हमेशा क्या बनेंगे, दो एरोमेटिक रिंग आपस में कनेक्ट हो जाएंगे, बाइफिनाइल बनेगा, ऑलवेज बाइफिनाइल ही बनता है। समझ में बात आ गई? ठीक है, तो देखो जरा इसे किस तरह हो रहा है ना। तो इस तरह से सोडियम और ईथर जहां जहां हो वो क्या करेगा, आपको हाइड्रोकार्बन देगा। ठीक है, अब आगे तो सोडियम और ईथर का काम है Wurtz reaction and formation of hydrocarbon. ठीक है, चलो नेक्स्ट एट नंबर का, एट नंबर में देखो क्या दे रखा है बताओ बच्चों, अरे यार जुबान भी फिसल रही है। एजीएफ, एजीएफ, ठीक है, केजीएफ मत बोल देना है ना, एजीएफ। तो AGF alkyl halide plus AGF, ठीक है। अगेन क्या होगा, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, फ्लोरीन जो है एक्स को रिप्लेस कर देगा और इस सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन को हम बोलते हैं अगेन हैलोजन एक्सचेंज। तो बनने वाला है R F plus A G X, ठीक है। तो इस रिएक्शन को हम बोलेंगे बच्चों स्वार्ट रिएक्शन, आपने अगर पढ़ा हुआ तो स्वार्ट रिएक्शन। तो स्वार्ट रिएक्शन में हमेशा एल्काइल फ्लोराइड बनते हैं, तो हम हमेशा क्या यूज करेंगे, मेटल फ्लोराइड यूज करेंगे। अब यहां पर केवल एक ही मेटल फ्लोराइड है, लेकिन और भी मेटल फ्लोराइड यूज होते हैं। सी ओ एफ टू भी यूज होता है, H G two F two भी यूज होता है, ठीक है। तो इस तरह से मेटल फ्लोराइड अगर जहां जहां यूज होते हैं, इसका मतलब वो एल्किल हैलाइड को किसमें कन्वर्ट कर देंगे, फ्लोराइड टाइप के कंपाउंड में, एल्काइल फ्लोराइड टाइप के कंपाउंड में कन्वर्ट कर देंगे। कंसेप्ट एक चीज याद रखना है, हमेशा क्या होगा, सब्स्टिट्यूशन होगा, ठीक है। और यहां पर क्या हो रहा है, हेलोजन एक्सचेंज हो रहा है, एक हेलोजन दूसरे हेलोजन को एक्सचेंज कर रहा है, जैसा किसमें हुआ था, जैसा हमारा अभी फिंकलस्टीन रिएक्शन में होता, वहां NaI था तो आयोडीन बन रहा था, या एजीएफ है तो क्या बन रहा, आर और एफ। समझ में बात आई? ठीक है, आगे बढ़े, इसको मैं पूरा मिटा देता हूं, है ना। तो कितने रिएजेंट हो गए भाई हमारे, आठ रिएजेंट हो गए ना। तो नंबर तो आप लिख लेना, आठ reagent, नौ reagent, दस reagent कितने हो रहे हैं ना। चलो नेक्स्ट देखिए, अब हमारे पास है हाँ NaOH, plus heat. अब कई बार हीट, टेम्परेचर, माइल्ड हीट कुछ दे रखा हो तो ये क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देते हैं। बस इतना इसमें कंफ्यूज होने की बात नहीं होती हीट का क्या काम होगा। हीट मोस्टली क्या करते हैं, रेट ऑफ रिएक्शन को बढ़ा देती है या कहीं पर जो है वाटर मॉलिक्यूल, छोटे मॉलिक्यूल को निकालने का काम करती है, बस यही काम है हीट का। लेकिन बच्चों यहां पर NaOH आपको दिख रहा है, जिसका मतलब अभी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होने वाली है। तो NaOH अगर आपको दिख जाए तो 100% यहां पर जो है एक क्लोरोबेंजीन की बात हो रही है, तो क्लोरोबेंजीन अगर NaOH के साथ रिएक्शन करेगा और हीट मतलब हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर कई बार दिया होता है, हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर, तो बच्चों आप बोलोगे क्या रिएक्शन हो रही है। सिंपल सी बात है, जितनी भी हेलो एल्केन और Haloarene की रिएक्शन हो रही है सब क्या रिएक्शन होंगी, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, ध्यान रखना। और कौन सी substitution reaction, nucleophilic substitution reaction. तो अभी इसमें न्यूक्लियोफाइल कौन है, OH माइनस है, तो वो Cl को रिप्लेस कर देगा, तो क्या बन जाएगा यहां पर, फिनॉल प्लस NaCl। सीधी सी बात, सब्स्टिट्यूशन नहीं करवाना है हर बार। आपने जितनी भी रिएक्शन देंगे सब में क्या हो रहा है, एडिशन तो हो नहीं रहा, मोस्टली क्या हो रहा है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। क्लोरोबेंजीन को सब्स्टिट्यूशन करना काफी मुश्किल होता है, इसलिए हमने हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर का यूज किया, वो अलग कॉन्सेप्ट है। क्लियर। तो कई बार पूछ देता है कि हाइड्रोलाइसिस ऑफ क्लोरोबेंजीन, ठीक है, या क्लोरोबेंजीन की NaOH के साथ रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा, तो वही है, क्लोरोबेंजीन की NaOH के साथ रिएक्शन होगी तो क्या बनेगा, फिनॉल। उसी तरह एक रिएजेंट और है, अगर क्लोरोबेंजीन का हम करते हैं हाइड्रोलाइसिस, ठीक है, और जो है यहां पर वही कहानी, हाई टेम्परेचर एंड प्रेशर, तो H2O में जो न्यूक्लियोफाइल होता है वो कौन सा होता है, OH माइनस, तो OH माइनस Cl को रिप्लेस कर देगा, तो हमें इस कंडीशन में भी क्या मिलेगा, फिनॉल मिलेगा। तो चाहे आप NaOH से रिएक्शन कराओ, चाहे आप H2O से रिएक्शन कराओ, दोनों केस में न्यूक्लियोफाइल OH होगा तो आपको क्या मिलने वाला है, फिनॉल मिलने वाला है, फिनॉल। ठीक है, कई बार थोड़ा सा कंफ्यूज कर देते हैं कि क्लोरीन लिखा और नीचे NO2 लिखा और तब बोल दिया आप इसका हाइड्रोलाइसिस करो, अब क्या बनेगा भाई, ठीक है, और यहां पर थोड़ा सा टेम्परेचर दे दिया है ना, तो कहानी बच्चों वही होने वाली है। अगेन रिप्लेस कौन होगा, Cl होगा, NO2 जैसा है वैसा रहने वाला है, NO2 कहीं नहीं जाएगा। तो तो NO2 को तो जहां है वैसे लिखो, लेकिन Cl की जगह में क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा। तो चाहे यहां पर H2O हो चाहे NaOH हो, बात वही बनने वाली है। तो इस तरह से हेलो एल्केन में NaOH और OH का काम होता है क्लोरोबेंजीन से क्लोरीन को हटा के उसकी जगह में क्या लगाना, OH लगाना। तो चाहे NaOH हो चाहे H2O हो, है ना, Cl को हटा के क्या लगाना, OH लगाना। और Cl को किससे हटाएंगे, एरिन से, है ना, ध्यान रखना, एरिन से हटाएंगे। क्लियर हो गया, ठीक है। हाँ, कई बार ऐसा हो सकता है, देखिए कि भाई आपको दिया हो आर सी एल या आर एक्स, चलो मैं लिख लेता हूं आर एक्स, है ना, आर एक्स, और यहां पर दिया हो एच टू ओ, तो बच्चों सेम कहानी होने वाली है, यहां पर भी एल्कोहल ही बनने वाला है आर ओ एच, ठीक है, इस तरह से। तो यहां पर भी क्या होगा, ओ एच न्यूक्लियोफाइल होगा तो वो एक्स को रिप्लेस करेगा, उसकी जगह में ओ एच आ जाएगा। अब एच टू ओ की जगह में अगर आपने एन ए एच लिया तो यहां पर भी सेम कहानी होने वाली है। तो कुल मिला के बात दोनों का एक ही है, वो चाहे एल्किल हैलाइड हो चाहे एराइल हैलाइड हो, क्या करेगा, OH को लगा देगा और X जो है उसको निकाल देगा। क्लियर, नोट करो फटाफट। इस तरह से ये रिएक्शन काम करती है, ठीक है भाई। चलो आगे बढ़े। अब देखिए, बस बच्चों आपको ध्यान क्या रखना है कि जितने भी, जितने भी हेलो एल्केन और Haloarene की रिएक्शन होती है, मैं बार-बार रिपीट कर रहा हूं, वो मोस्टली सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होती है। तो सब्स्टिट्यूट होने वाला ग्रुप कौन सा होगा, हेलोजन, और आने वाला ग्रुप कौन सा होगा, कोई न्यूक्लियोफाइल, ध्यान रखने, ठीक है, कोई भी न्यूक्लियोफाइल हो सकता है। चलो अब देखते हैं दूसरा, बात करते हैं बच्चों, हाँ, aqueous KOH and alcoholic KOH, बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दोनों का काम बड़ा अलग अलग है, मैं ध्यान रखना। एक्वस KOH, AQ है ना, aqueous KOH and alcoholic KOH, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको पूछा था कि अगर आपके पास कोई एल्किल हैलाइड है और उसकी रिएक्शन आप कर रहे हैं एक्वस KOH से, तो बच्चों यहां पर सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी, OH जो है X को रिप्लेस कर देगा और एक अल्कोहल बना देगा। क्लियर।
लेकिन सेम कंडीशन में आप डालते हैं अल्कोहलिक KOH, तो अब बच्चों एक्स रिप्लेस नहीं होगा। अब जो है यहां पर रिएक्शन होगी एलिमिनेशन, और एलिमिनेशन में क्या होगा बच्चों, डीहाइड्रो हेलोजिनेशन होगा। तो 100% यहां पर क्या बनने वाली है, एक एल्कीन बनने वाली है, ध्यान रखना। यहां पर होगा सब्स्टिट्यूशन, यानी एक्स रिप्लेस हो जाएगा न्यूक्लियोफाइल के थ्रू, लेकिन यहां पर क्या होगा, एलिमिनेशन यानी डीहाइड्रोहेलोजिनेशन, तो एक्स भी निकलेगा साथ में एच भी निकलेगा, तो हमेशा क्या बनेगा, एक एल्कीन बनेगी। इनकेस अगर आपने ये लिया तो यहां पर कौन सी एल्कीन बनेगी, C S two double bond C H two, ठीक है। डिपेंड करता है, फिर सेटजेफ रूल आ जाता है, वो कंसेप्ट अलग है, है ना। तो आपको बेसिक याद रखना है कि अल्कोहलिक KOH का काम होता है एलिमिनेशन, एल्कीन बनाना एल्किल हैलाइड से, लेकिन जो एक्वस KOH है उसका काम क्या होता है, सब्स्टिट्यूशन, तो वो हमेशा अल्कोहल बनाएगा रेदर देन एल्कीन। कई बार ये पूछा जाता है, बच्चे कंफ्यूज जाते हैं, ठीक है। और कई बार कैसे लिखा होता है देखें, मैं आपको बताता हूं। अभी मैंने शुरुआत में आपसे ये क्वेश्चन पूछा था, C S three C H two और यहां पर बी आर और यहां पर लिखा है के ओ एच और ऊपर लिखा है अल्कोहल। ये कहानी है। देखो तो बच्चों इसका मतलब यही हुआ अल्कोहलिक KOH है ना, तो अल्कोहलिक KOH होगा तो Br के साथ साथ H भी जाएगा, इसका मतलब यहां जो है एक एल्कीन बनेगी। क्लियर हो गया। और यहां पर अगर अल्कोहलिक KOH की जगह वाटर दिया होता तो अब कहानी उल्टी हो जाती, कहानी इस तरफ जाती, तो यानी हमारे पास अल्कोहल एल्कीन की जगह क्या बनता, अल्कोहल बनता। देखिए KOH प्लस एक्वस या वाटर, तो अब यहां पर बनता इथेनॉल। कई बार कंफ्यूज होती है रिएक्शन, ध्यान रखिए कैसे बन रहा है, है ना। तो इस तरह का मामला आता है कई बार। क्लियर होगी, बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि क्या होगा दोनों में, चीज एक ही है, बस फर्क इस सॉल्वेंट का है, है ना। तो ये ध्यान रखना आपको। समझ में आई बात? चलो नोट करो फटाफट, ठीक है, बहुत अच्छा। कहीं कंफ्यूजन हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आए तो, ठीक है। चलिए, पर लेकिन रिपीट करना है बार बार, तभी समझ में आएगा, एक बार में समझ में नहीं आएगा। नोट करने हैं और फिर क्वेश्चन लगाने हैं, ठीक है। आपकी एक्सरसाइज में दे रखा है, एनसीईआरटी की एक्सरसाइज में बहुत सारे दे रखे हैं, तो वहां देखिए आप, ठीक है। चलो देख लेते हैं। अब नेक्स्ट हमारे पास क्या है, एनबीएस।
एनबीएस। वैसे एनसीईआरटी में इसका कोई जिक्र नहीं है एनबीएस, केवल नीट और जे, जे डबल ई वालों के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो एनबीएस का मतलब होता है बच्चों एन ब्रोमो सक्सीनामाइड, ठीक है। इसके फॉर्मूले पे मैं नहीं जा रहा हूं, काफी बड़ी चीज हो जाएगी। काम क्या होता है? काम होता है एलाइलिक पोजीशन में ब्रोमीन ग्रुप को अटैच करना। क्या हुआ? एलाइलिक पोजीशन में ब्रोमीन को अटैच करना। एलाइलिक पोजीशन मतलब डबल बॉन्ड होना जरूरी है, ध्यान रखिए, है ना। सपोज मैंने ऐसा कुछ लिखा है और आगे दिया है N B S, N bromo succinimide. Bromo है तो बच्चों ब्रोमीन ही अटैच होगा ना, कोई और हैलोजन अटैच नहीं होगा, ब्रोमीन ही अटैच होगा, है ना। तो इसका मतलब क्या हुआ, देखो ये डबल बॉन्ड है तो इस पोजीशन को हम बोलेंगे एलाइलिक पोजीशन। मालूम है ना आपको, विनाइलिक और allylic. This position is called vinylic, ये वाली विनाइलिक, विनाइलिक। लेकिन बच्चों डबल बॉन्ड के बाद जो कार्बन आता है सिंगल बॉन्ड, उसको हम एलाइलिक पोजीशन बोलते हैं। तो इसका मतलब यहां से हाइड्रोजन निकलेगा और क्या जुड़ेगा, Br। तो जो हमारा आंसर होगा वो होगा Br, इस तरह से 1 2 3 3 bromo prop 1 ene answer होगा। बच्चे कई बार गड़बड़ कर देते हैं, एडिशन कर देते हैं। अरे भाई एडिशन के लिए कहानी अलग है। एडिशन तब होगा अगर यहां पर बी आर टू दे रखा है, तब बी आर टू यहां लगाना है, समझे बात मेरी। तब आपको जो है B R N B R, ये वाला कहानी है, सी सी एल फोर, ये कहानी अलग है। तो ये एडिशन का, अ, मार्कर है, यानी इसका मतलब क्या हुआ कि इस कंडीशन में एडिशन होगी। लेकिन एनबीएस में क्या होगा, हमेशा सब्स्टिट्यूशन होगा। और कौन से हाइड्रोजन का सब्स्टिट्यूशन होगा, एलाइलिक। याद कर लो इसे, है ना, एनबीएस वाला कई बार बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो एनबीएस वाला ध्यान रखना है ना। मैंने अल्किल हैलाइड के चैप्टर में जिक्र किया था एनबीएस का, ठीक है। एक चीज और एनबीएस के केस में, मान लिया जाए साइक्लिक है, है ना, और यहां पे डबल बॉन्ड है, और अब मैं आपको बोलूं कि एनबीएस दे रखा है, तो बच्चों जहां पर डबल बॉन्ड है उन पोजीशन को हम विनाइलिक बोलेंगे, लेकिन ये वाली पोजीशन और ये वाली पोजीशन हम क्या बोलेंगे, एलाइलिक। तो दोनों में से किसी भी एक पोजीशन पर क्या, क्या जुड़ेगा, बी आर जुड़ सकता है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, डबल बॉन्ड यहां रखा आपने और बी आर यहां जोड़ दिया, तो हमारा ये प्रोडक्ट हो जाएगा। समझ में बात आएगी ना। लेकिन इसकी रिएक्शन अगर मैं बी आर टू से करूंगा तो B R two double bond में घुस जाएगा और उसको सिंगल बॉन्ड कर लेगा, एडिशन होगा। तो समझ में बात आ रही है कि एडिशन कब करना है और सब्स्टिट्यूशन कब करना है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़े।
एनबीएस पूछा जाता है कई बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम में तो खासकर पूछा जाता है, है ना, एनबीएस। नीट वाले थोड़ा सा देख सकते हैं, जे डबल ई वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, बोर्ड में नहीं पूछा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है बच्चों H B R and H B R plus peroxide. वैसे ये, अ, हाइड्रोकार्बन का क्वेश्चन है, लेकिन यहां थोड़ा सा इन्वॉल्व होता है क्योंकि हाइड्रोकार्बन से ही हम एल्किल हैलाइड बना सकते हैं। अब बच्चों जब एच बी आर परऑक्साइड होता है तो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल याद होगा आपको, एंटी मार्कोनिकॉफ रूल होता है। लेकिन अगर केवल एच बी आर हो तो बच्चों हमेशा क्या होता है, मार्कोनिकॉफ रूल होता है। हाइड्रोकार्बन में पढ़ा होगा आपने एल्किन वाले चैप्टर में। और दोनों का काम क्या होता है, एडिशन करवाना होता है। और किसका एडिशन करवाना होता है, एक तरफ H जुड़ेगा और दूसरी तरफ क्या जुड़ेगा, Br जुड़ेगा, यानी डबल बॉन्डेड कार्बन पे ही रिएक्शन होगी। क्लियर हो गया, ठीक है। तो आप देखते हैं, सपोज मैंने इस तरह का कोई कंपाउंड लिया है, है ना। देखो मार्कोनी और एंटी मार्कोनी हमेशा अनसिमेट्रिकल एल्किन में ही काम करते हैं, सिमेट्रिकल में इनका कोई रोल प्ले नहीं होता है, अनसिमेट्रिकल में ही प्रोडक्ट चेंज होते हैं। तो अब हम चलाएंगे, देखिए एच बी आर और साथ में peroxide R double O R, peroxide का या तो सिंबल बना देंगे या तो पेरोक्साइड लिखेंगे, है ना, आर डबल ओ आर। और दूसरी तरफ केवल हमने लिखा है एच बी आर, है ना बच्चों। देखो तो पेरोक्साइड क्या बोलता है कि बी आर यानी माइनस पार्ट उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे अटैक करेगा जहां पर नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा होंगे। तो नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा किसमें, इसमें। तो सीधी सी बात है, हमारे पास जो आंसर होगा वो हो जाएगा ये वाला, है ना, इसी पे जुड़ेगा क्योंकि नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा है। लेकिन एंटी मार्कोनिकॉफ में जस्ट उल्टा हो जाएगा, यानी बी आर उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे अटैक करेगा जिस पे नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम है, यानी बी आर बीच वाले कार्बन पे आएगा। तो कहानी हो जाएगी C S three C H C S three N B R बस। तो यहां पे बनेगा वन ब्रोमोप्रोपेन, यहां पे बनेगा टू ब्रोमोप्रोपेन, ठीक है। ज्यादा जानकारी लेनी है आपने तो हाइड्रोकार्बन वाला मेरा चैप्टर देख लीजिए, मार्कोनी एंटी मार्कोनी पर मैंने पूरा डिटेल वीडियो बना रखा है। यहां पर बस ध्यान रखना है कि एल्किल हैलाइड कौन सा बन रहा है, है ना, प्राइमरी बनेगा या सेकेंडरी बनेगा। तो मार्कोनिकॉफ के साथ हमेशा सेकेंडरी बनेगा, एंटी मार्कोनिकॉफ के साथ हमेशा प्राइमरी बनेगा। क्लियर हो गया, समझ में आ रहा है बात? ठीक है, नोट करो।
अब दो और चीजें रह रखी हैं। अगर आपको बच्चों, अ, रिएजेंट चाहिए, फंक्शन तो मेरे पास है नहीं, है ना, फंक्शन तो मैं वीडियो में बता, बता ही रहा हूं। रिएजेंट चाहिए तो मैंने ये, मुझे आप कमेंट कीजिए, मैं रिएजेंट भी आपको वेबसाइट के थ्रू दे दूंगा, पूरी लिस्ट बनी है रिएजेंट की, है ना। नेक्स्ट हमारे पास है E S R, E S R of chlorobenzene. E S R का मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, और हमेशा क्या होती है, क्लोरोबेंजीन, ब्रोमोबेंजीन या इस तरह के कोई कंपाउंड होते हैं, है ना, उनमें होती है। तो सिंपल सी बात है कि हमारे पास हमने यहाँ पे क्लोरोबेंजीन लिखा और ई एस आर का मतलब होता है बच्चों की कोई इलेक्ट्रोफाइल इस पर अटैक करेगा, ध्यान क्या रखना, इलेक्ट्रोफाइल को अटैक करेगा, है ना। तो जब भी इलेक्ट्रोफाइल यहां पर अटैक करेगा तो वो या तो इन पोजीशन पर अटैक करेगा, ये तो सबको मालूम है, या तो इस पोजीशन पर अटैक करेगा ना। अब ऐसा क्यों बोला मैंने, इन पोजीशन को हम बोलते हैं मेटा और इस पोजीशन को हम बोलते हैं पैरा और इनको बोलते हैं ऑर्थो। दो ऑर्थो, एक पैरा, दो मेटा, है ना। तो ये इलेक्ट्रोफाइल यहां, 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 ये तीन एक कैटेगरी है और ये दोनों अलग कैटेगरी है। ऑर्थो पैरा अलग कैटेगरी है और मेटा अलग कैटेगरी है, है ना। तो इलेक्ट्रोफाइल इन तीनों पोजीशन पर अटैक करेगा या मेटा पोजीशन पर अटैक करेगा, ये डिपेंड करेगा कि इस पर जो ग्रुप जुड़ा है उसका नेचर क्या है, है ना। समझ में बात आ गई। इसका नेचर बताएगा कि इलेक्ट्रोफाइल कहां पर अटैक करेगा। और अगर मैं क्लोरीन का नेचर देखूं तो बच्चों क्लोरीन का जो नेचर है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग है, मतलब ये इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल को ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर अटैक करवाएगा, सिंपल सी बात है। तो अब हमने करना क्या है कि क्लोरीन तो एज सच जैसा था वही रहेगा और एक यहां पर इलेक्ट्रोफाइल अटैक हो जाएगा ऑर्थो पोजीशन पर और दूसरा इलेक्ट्रोफाइल अटैक हो जाएगा पैरा पोजीशन पर, है ना। तो बच्चों हमेशा जब ऑर्थो पैरा बनाने हो तो दोनों बनते हैं, ऑर्थो भी बनता है और पैरा भी बनता है, लेकिन अगर मेटा बनाना होता है तो एक ही बनता है। क्लियर हो गया। तो क्लोरोबेंजीन की जितनी भी रिएक्शन होती है वो समय हमेशा ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग होगी। अब इलेक्ट्रोफाइल की जगह में अलग-अलग रिएक्शन के टाइप हो सकते हैं, जैसे नाइट्रेशन होगा तो नाइट्रो ग्रुप लगेगा, सल्फोनेशन होगा तो सल्फो एसओ थ्री ग्रुप लगेगा, एसओ थ्री एच ग्रुप लगेगा, हेलोजिनेशन होगा तो क्लोरीन ब्रोमीन लग सकता है, ठीक है। अगर फ्रीडल क्राफ्ट एल्काइलेशन होगा तो C S three, Friedel Craft acylation होगा तो सी ओ सी एस थ्री। तो वो पांच रिएक्शन आपको याद रखनी है जो बेंजीन की ई एस आर की रिएक्शन है। ये मैंने कंसेप्ट आपको बता दिया, ठीक है, समझ में बात आ गई। चलो एक लास्ट इसमें एक और आता है कि ग्रिग्नार्ड रिएजेंट।
है ना। तो देखिए R M G X, this is called Grignard reagent. और ग्रिग्नार्ड रिएजेंट इतना इंपॉर्टेंट है कि हर चैप्टर में घुसा है, हर चैप्टर में इसकी रिएक्शन है। क्लियर हो गया? ठीक है। अब बच्चों ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की रिएक्शन कैसे होती है, देखिए अगर कई बार लिखा होता है कि आर और एक्स और प्लस हमने यहां एम जी लिखा है, तो कई बार है, पहले इसको बनाते हैं। देखो आर एक्स एम जी तो बनेगा R M G X Grignard reagent, ठीक है। और बच्चों ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की अगर गलती से आप वाटर के साथ रिएक्शन करा देते हो तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हमेशा क्या देता है, हाइड्रोकार्बन देता है। प्लस इसकी हमेशा जो रिएक्शन होगी उसमें जो बाय प्रोडक्ट होगा वो ऐसा ही होता है, इस तरह से, एक तरफ OH और एक तरफ X और बीच में Mg हमेशा, ठीक है। तो वाटर के साथ या ऐसे कंपाउंड जो एसिडिक होते हैं, याद रखिए, है ना, R M G X water के साथ या ऐसे कंपाउंड जो एसिडिक हैं जैसे alcohol, carboxylic acid, C H triple bond C H, even amine, इनके साथ एसिडिक जो होते हैं या फिनॉल के साथ, इनके साथ हमेशा हाइड्रोकार्बन ही बनाएगा, ऑलवेज हाइड्रोकार्बन बनाएगा। और हाइड्रोकार्बन में जो आर होगा वो कहां से आएगा, इस आर एम जी एक्स से, यानी ये आर यहां सीधे ट्रांसफर हो जाएगा और इन एसिडिक कंपाउंड का एच निकल के यहां अटैक करेगा। क्लियर हो गया? तो कौन सा हाइड्रोकार्बन बनेगा डिसाइड करेगा कि आर एम जी एस के पास जो आर है उसका नेचर कैसा है, वो फिनाइल है, वो एल्काइल है या कुछ और है, है ना। समझ में बात आ गई। तो इस तरह से आर एम जी एक्स की रिएक्शन चलती है। आर एम जी एक्स की रिएक्शन और भी होती है तो वो और चैप्टर में अलग टाइप से होती है, लेकिन मैंने इसमें आपको बता दिया। क्लियर हो गया। पहले R X plus M G R M G X, then water के साथ हमेशा हाइड्रोकार्बन या एसिडिक कंपाउंड के साथ हमेशा हमेशा हाइड्रोकार्बन बनाएगा। क्लियर हो गया। इस तरह से ये काम करता है, ठीक है। तो शायद मेरे हिसाब से इतने रिएजेंट पूरे हो गए। हाँ, एक और चीज है इसमें आ गई, एक और चीज है, ये हो गया। चलो आप बोलोगे कि फिर बताया नहीं। हाँ, P plus I two, P plus I to का भी काम क्या होता है बच्चों कि OH को हटा के आई ग्रुप लगा देना, OH रिप्लेस्ड बाय I। तो जो PCl5 में Cl काम कर रहा था वो P plus I to में क्या काम करेगा, I। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, अगर मैं यहां पर एक अल्कोहल लेता हूं और ऊपर लिखता हूं P plus I to, तो क्या हो जाएगा बच्चों, यहां पर ओह अल्काइल आयोडाइड बन जाएगा, है ना, इथाइल आयोडाइड। ठीक, तो फास्फोरस प्लस हेलोजन जो भी हो वो हमेशा क्या करेंगे, OH को हटा के एक हेलोजन लगा देंगे। लेकिन जैसा मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि PCl5 PCl3, इसमें Cl है इसलिए Cl लगेगा, लेकिन P plus I to में क्या है, आयोडीन है, तो हमेशा क्या होगा, आयोडीन ही वहां पर आने वाला है। क्लियर हो गया। तो इस तरह से इस हेलो एल्केन और Haloarene में आपके रिएजेंट काम करते हैं। समझ में बात आ गई। चलो देखो, सोचो जरा कि कौन-कौन से रिएजेंट मैंने आपको बताए और वो रिएजेंट किस तरह से काम करते हैं। अब मैं आपको सिंपल एक क्वेश्चन से मैं ये पूरा सॉल्व कर देता हूं, है ना। मैं दो चीजें आपको बताने वाला हूं। एक क्वेश्चन लेते हैं कि हम इन सबका यूज किस तरह से करेंगे। ठीक है भाई, चलो देखो एनसीईआरटी का एक क्वेश्चन है, अगर आपके पास कोई हो तो आप मुझे पूछ सकते हैं। ठीक है, अब देखो C H three C H two और सी एच थ्री ना, है ना, देखो दोबारा से सी एच थ्री का होल थ्वाइस सी बी आर है ना, और प्लस यहां लिखा है के ओ एच और यहां लिखा है इथेनॉल। अब पूछा है कि what will be the product, है ना, इथेनॉल। अब देखो बच्चों, हमने ये देखना है कि इसका काम क्या है। This is called ethanolic KOH, और इथेनॉलिक KOH का काम होता है elimination rather than substitution. Elimination होगा तो बी आर यहां से निकलेगा और एच कहीं और से निकल जाएगा, यानी minus H B R. Always यहां पर क्या बनेगी, एक एल्कीन बनेगी। और कौन सी एल्कीन बनेगी, इसको जरा सही से करो भाई, C S three, C S three, C S three and B R ऐसे लिखेंगे तो एच इनमें से किसी एक से जाएगा और बी आर यहां से जाएगा, यानी इसका मतलब यहां पे डबल बॉन्ड लगने वाला है। तो जो हमारा आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आइसोब्यूटाइलिन। बस क्लियर हो गया, तो ये कहानी खत्म हो गई। दूसरा देखो, C H three C H two B R plus K C N. अब देखो भाई, अभी क्या बोला था, के सी एन का क्या काम होता है, सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करना, क्योंकि सी एन यहाँ पर न्यूक्लियोफाइल है, तो सी एन क्या करेगा, बी आर को रिप्लेस कर देगा, तो यहाँ पर रिएक्शन हो जाएगी, ये कहानी खत्म। C S three C S two C N, ethyl cyanide या प्रोपेन नाइट्राइल। क्लियर? तो बस इसका फंक्शन आपको मालूम होना चाहिए, है ना। चलो आगे देखते हैं, एक और मैं आपको एग्जाम्पल करवा देता हूं, है ना। C H three C H two C H double bond C H two, ठीक है भाई। और यहां पर लिखा है एच बी आर और इधर लिखा है परऑक्साइड, ठीक है। जहां जहां आपको एच बी आर और परऑक्साइड दिखे, इसका मतलब एडिशन रिएक्शन तो हो रही है, लेकिन किसके थ्रू हो रही है, एंटी मार्कोनिकॉफ के थ्रू एडिशन रिएक्शन हो रही है। अब एंटी मार्कोनिक नियम क्या बोलता है कि बी आर उस डबल बॉन्डेड कार्बन पे अटैक करेगा जिस पर नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा होंगे, ठीक है, जिसका मतलब बी आर सबसे किनारे आएगा। तो आंसर यहीं पर मैं लिख देता हूं, तो बी आर यहां तो एच यहां, है ना। तो देखो C H three C H two N C H two N C H two N B R, ये आंसर हो जाएगा। तो one two three four, one bromo butane. तो इस तरह से हम किसी भी रिएक्शन को आसानी से कर सकते हैं अगर हमें रिएजेंट का फंक्शन मालूम चल जाए। तो नीट और जेडब्ल्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, ठीक है। तो कभी इसके एग्जाम्पल मैं ढंग से करवाऊंगा, ठीक है। तो अभी आप रिएजेंट देखो, इनके फंक्शन देखो, एक नोट्स बना लो कि क्या-क्या फंक्शन करने वाला है, और उसके बाद फिर मैं आपको कुछ और एग्जाम्पल करवाऊंगा, ठीक है बच्चों। चलो, वीडियो समझ में आया, नहीं समझ में आया तो आप मुझे कमेंट करके लिख सकते हैं, कोई चीज रह गई हो, कोई चीज समझ नहीं हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलो बच्चों, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच, ठीक है।